हेलो दोस्तों, welcome to back my channel. आज फिर से आपके लिए आ, वीडियो का सेकंड पार्ट आ रहा है यहाँ पर, एंड हम उसके आगे का काम करने वाले हैं इस वेबसाइट को लेके। हमने इसमें दो सेक्शन बना लिए थे हमारे, एक तो हमने ये सेक्शन कवर किया था और एक सेक्शन इस सेक्शन को भी कवर कर लिया था हमने, और साथ ही साथ हमने इस वाले सेक्शन को भी बना लिया था। अब हम बनाने वाले हैं ये वाला सेक्शन जो कि लिखा है calculate your funding, right. तो देखो यहाँ पर कुछ चीज़ें एनिमेशन एनिमेट हो रही हैं और यहाँ पर लेफ्ट साइड में हमारे पास कुछ टेक्स्ट है और इस तरफ हमारे पास एक फॉर्म है, ठीक है। ये बनाने वाले हैं और साथ ही साथ हम बनाने वाले हैं ये चीज़ें, ये वाला सेक्शन। तो आज हम सिर्फ इस दो सेक्शन को कवर करेंगे और जो लास्ट वीडियो होगा हमारा इस चैनल का लास्ट वीडियो, इस चैनल का नहीं मतलब इस सीरीज़ का जो लास्ट वीडियो होगा उस पर हम लोग हमारा ये सेक्शन रहेगा तीन कॉलम वाला, एंड साथ में हम ये कुछ बनाने वाले हैं और इसके बाद में हमारे पास एक सेक्शन ये है और I think no I think हमें दो वीडियो बनाने पड़ेंगे, उसमें हम दो वीडियो में इसको कवर कर लेंगे, साथ में फोटो बनाने वाले हैं हम लोग, ठीक है। चलिए तो हम आज बनाते हैं ये वाला जो हमारा सेक्शन है, इसमें कुछ कूल एनिमेशन हम क्रिएट करने वाले हैं यहाँ पर, जो कि ये तो जो हमारा चल रहा है वो तो हम बनाएंगे ही, हम इस टेक्स्ट को भी कुछ एनिमेट करेंगे कुछ अच्छे तरीके से, ठीक है। तो चलिए चलते हैं कोड पे और हम स्टार्ट करते हैं हमारा कोड। तो जैसा कि देख रहे हैं हमने पिछले वीडियो में यहाँ पर सिक्स पेज को क्रिएट कर लिया था, तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। सो, हमने यहाँ तक क्रिएट कर लिया था, अगर आपको पता ही होगा, राइट। तो देखिए हमने हमारा बैकग्राउंड तक बना लिया था। ओके, सो हमने हमारा बैकग्राउंड क्रिएट कर लिया था सिक्स पेज पे। अब हम चलते हैं, तो देखो हमको दो सेक्शन लिखने, एक तो लेफ्ट और एक लेना है हमको राइट, राइट, परफेक्ट। सो हम चलते हैं हमारे, अब पहले हम जो लेफ्ट वाले चीज़ें हैं वो बना लेते हैं। तो देखो लेफ्ट के अंदर हमको लेने हैं एक एच वन एच टू ले लेते हैं, जो कि हम तीन लेंगे, ठीक है। सो हम चलते हैं हमारे कोड के पास एंड हम इसको कॉपी करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ से किया इसको कॉपी, यहाँ पेस्ट कर देते हैं, देन योर एंड कुछ चीज़ें हैं जो कि हम यहाँ से ले सकते हैं, जो कि टेक्स्ट है, हम चाहते हैं कि एग्जैक्ट हमारी साइट बने, तो हमने यहाँ से कॉपी कर लिया है, ठीक है। देन ओके, देन इसके बाद हमारे पास यहाँ देखोगे तीन इमेज हैं, तो हम क्या करते हैं, हम तीन इमेज ले लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। सो इसको हम कॉपी कर लेंगे ऐसे, ठीक है। एंड हमारे पास यहाँ पर एक इमेज फोल्डर है और इसके पास हमारे पास I think life life on land and हमारे पास एक इमेज है आई थिंक इमेज के अंदर ही, जो second image I think responsive कुछ करके है, ठीक है। एंड थर्ड वन जो है वो जो इमेज है उसका नाम आई थिंक इकोनॉमी है। परफेक्ट। तो देखते हैं हमारे पास यहाँ पर हमारी इमेज आ चुकी है। परफेक्ट, तीनों इमेज हमारी आ चुकी हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इन पर क्लास देता हूँ जिससे हम इसको कुछ एनिमेट कर पाएंगे, राइट। तो पहले तो मैं ऐसा करता हूँ और मैं तीनों को सिलेक्ट करके क्लास दे देता हूँ। क्लास ऐसा लिखते हैं पेज सिक्स इमेज, ठीक है। और अब यहाँ पर हम यहाँ पर इसको सेग्रीगेट कर देते हैं वन टू एंड थ्री, क्योंकि हमें इसको डिफरेंट डिफरेंट टाइप में एनिमेट करना है। लाइक कि फर्स्ट वाली फर्स्ट पहले शो होगी, सेकंड वाली बाद उससे जस्ट थोड़ी सी डिले में शो होगी और उसके बाद थोड़ी सी डिले में थर्ड वाली शो होगी। तो इस तरीके से हम काम करने के लिए हमने यहाँ पर सेपरेट क्लास दे दी है जिससे कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। अब हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे पी टैग देने वाले हैं। पी टैग में हमारे पास जो यहाँ पे टेक्स्ट है वो हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और डायरेक्ट हम यहाँ पे चल के पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। तो हमारा ये तो हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। साथ ही साथ हमारे पास एक बटन है, अगर आप देखेंगे तो हमारे पास एक बटन थी, ऊपर से ही कॉपी कर लेते हैं। तो ऐसा करते हैं हम यहाँ पे बना ही लेते हैं जिससे कोई दिक्कत नहीं हो, ठीक है। सो जो हमारे नए दर्शक होंगे वो ये सीख पाएंगे कैसे हम बटन क्रिएट करते हैं, ठीक है। तो गेट फंडिंग, फंडिंग, ठीक है। अब हमको सिर्फ यहाँ पे क्लास देनी है। क्लास का नाम क्या रहेगा, सो हम यहाँ पर एक क्लास देंगे, क्लास का नाम रहेगा फंडिंग डैश बी टी एन, ठीक है। इससे क्या होगा, इससे हमारी एक बटन बन जाएगी जैसे कि ये वाली है, परफेक्ट, ठीक है, सही है। तो हम क्या करते हैं, पहले हम हमारा लेफ्ट वाला पार्ट क्रिएट करते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हमने हमारा जो कलर वाला पार्ट था वो हमने यहाँ तक कंप्लीट कर लिया था, राइट, है ना। तो अब थोड़ी चीज़ें हम क्लियर कर लेते हैं। तो हम चलते हैं, हम यहाँ लिखते हैं पैडिंग टॉप से हंड्रेड पिक्सल एंड पैडिंग बॉटम से हंड्रेड पिक्सल, ठीक है। साथ ही साथ हम क्या करने वाले हैं, पोजीशन रिलेटिव हमारे पास ऑलरेडी है, ठीक है। And display flex, align item को सेंटर कर देंगे। सेंटर uh, ना करके हम स्टार्ट से स्टार्ट करते हैं बिकॉज हमें टॉप्स चाहिए चीज़ें, तो हम इसको स्टार्ट से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। ओके, अब क्या है, इसको हम कलर दे देते हैं यहाँ पर, तो कलर हमारे पास ऑलरेडी है वाइट, ठीक है, सही है। तो देखो चीज़ें कितनी प्यारी हो चुकी होंगी, ऑलरेडी हमारे पास वाइट कलर भी आ चुका है, सही है। तो हम क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि भाई जो पेज सिक्स था, पेज सिक्स आई थिंक सिक्स यहाँ, उसके अंदर जो लेफ्ट है, राइट, सो उसकी जो विड्थ है आप फिफ्टी परसेंट कर दो और हाइट क्या कर दो आप हंड्रेड बी एच कर दो फिलहाल के लिए, ठीक है। एंड पैडिंग हम ले लेते हैं लेफ्ट से लेफ्ट से फिफ्टी पिक्सल, ओके। तो हमारे पास देखो ये जो लाइन अप चल रहा है हमारा यहाँ से फिफ्टी पिक्सल का, वो यहाँ पर भी आ चुका है, सही सही चल रहे हैं, ठीक है। अब कोई दिक्कत नहीं आ रही है। अब हमको आगे बढ़ना है, हम लिखेंगे क्या, आ, पेज सिक्स से लेफ्ट के अंदर जो हमारा एच टू था, ठीक है, तो हम उसके लिए कुछ लिखते हैं। तो हमारा जो फ़ॉन्ट साइज़ है उसको हम लिखने वाले हैं सेवन पी डब्ल्यू, जिससे हमारा कुछ जो एनी जो टेक्स्ट होगा वो कुछ इस तरीके से दिखना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। दिक्कत कोई दिक्कत नहीं है, हम इसको कुछ अच्छा करेंगे, कोई दिक्कत नहीं। टेक्स्ट लाइन जो रहेगा इसको हम लेफ्ट कर लेंगे क्योंकि हमें लेफ्ट से ही चाहिए चीज़ें। कलर ऑलरेडी हमारे पास है वाइट वाला, ठीक है। एंड फ़ॉन्ट फैमिली हमारी, हमको जो हमें फ़ॉन्ट फैमिली लेने है बोल्ड लेना है, तो हमारे पास बोल्ड वाला ये है, कॉपी कर लेते हैं और हम आगे चलते हैं, ठीक है, सही है। अब देखो हमारा जो टाइटल है बहुत प्यारा लगने लगा है, ऑलमोस्ट हम इसकी तरह रीच करने वाले हैं, ठीक है, सही है। इसका फ़ॉन्ट कोई दूसरा है तो ये हमने हमारा जो फ़ॉन्ट चला रहे हैं हम वही यूज़ कर रहे हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है, हमें सिर्फ डिज़ाइन सीखने से मतलब है। फ़ॉन्ट आप कभी भी चेंज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। हमने बोला कि भाई लेटर स्पेसिंग है हमारे पास minus one point five I think pixel, ठीक है। साथ ही साथ हम क्या करने वाले हैं, टेक्स्ट को ट्रांसफॉर्म करेंगे अपर केस पे, अपर केस पे, जिससे वो ऑलरेडी बोल्ड होगा, कुछ भी अगर छूटता है तो। और लाइन हाइट लेंगे हम let's say eighty five percent, तो जिससे हमारी चीज़ें ऑलमोस्ट हम तैयार हैं, कोई दिक्कत नहीं, सही चल रहे हैं, ठीक है, ठीक है। अब हम करने वाले हैं क्या, पेज लेफ्ट के अंदर जो हमारी इमेजेस हैं, तो हम ऑलरेडी हम फॉलो कर रहे थे 150 पिक्सल, ठीक है, ओके। तो हम ऐसा लिखने वाले हैं 150 पिक्सल, ठीक है, हाइट 150 पिक्सल, ओके। तो ये हमारी चीज़ें होगी, सेव करते हैं, देखते हैं। तो हमारी इमेज का जो साइज़ है 150 पिक्सल हो चुका है और कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, ओके। तो दोस्तों अभी क्या हो रहा है हमारे पास, देखो हमने यहाँ पर कुछ क्लासेस लिए हैं, तो मैं कॉपी कर लेता हूँ एक क्लास, और हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, आई थिंक मैं ऐसा लिख सकता हूँ, राइट। और मैं यहाँ पे इसकी ओपेसिटी को ज़ीरो कर देता हूँ फ़िलहाल, और यहाँ पर टू और यहाँ पर थ्री, ठीक है, ये मैंने कर दिया थ्री, परफेक्ट। अगर मैंने इसको ऐसा किया है तो देखो यहाँ से तीनों इमेज गायब हो चुकी होंगी। क्यों? क्योंकि हमने उसकी ओपेसिटी को ज़ीरो कर दिया। अगर मैं इसको बंद कर दूंगा तो ओपेसिटी इसकी, मतलब ये जो इमेजेस है दिखना स्टार्ट हो जाएंगी। ये ओपेसिटी हम वन अभी फ़िलहाल अभी हम इसको क्या कहते हैं, अभी के लिए हम इसको ऐसा कर लेते हैं, कमेंट कर देते हैं। हम इसको जब एनिमेट करेंगे तब इसको हम अनकमेंट कर देंगे, ठीक है। तो अभी हमारी इमेज दिखने लगी है, परफेक्ट। तो हमारा ये काम तो हो गया। अब हम चलते हैं हमारे पी टैग की तरफ। तो भैया हमारे पास पी टैग है, तो हम बोलते हैं भाई जो सिक्स है उसके अंदर जो लेफ्ट है उसके अंदर जो हमारा पी टैग है, है ना। तो पी टैग को क्या करो, फ़ॉन्ट साइज़ दो एटीन एटीन पिक्सल का, साथ ही साथ इसको हमको फ़ॉन्ट फैमिली देनी है, हमको कौन सी, आ, इसी का रेगुलर वर्जन, तो हम यहाँ पे कॉपी कर लेंगे और यहाँ पर आर लगाएंगे सिर्फ रेगुलर, ठीक है, सही है। तो भैया हमारा क्या है, रेगुलर भी आ चुका है, देखो है ना, रेगुलर आ चुका है, बहुत ही अच्छा दिख रहा है, बहुत शानदार दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं। कलर लगा दो, हमारे पास एक वाइट कलर है, ठीक है। एंड मार्जिन टॉप से लेट्स से हम 50 पिक्सल ले सकते हैं, साथ ही साथ लाइन हाइट ले लेते हैं हम 140 या आई थिंक 180% ले सकते हैं यहाँ पर, जिससे काम बन जाएगा हमारा परफेक्ट, कोई दिक्कत नहीं, सही चल रहे हैं, ठीक है, ओके। अब देखो हमारे पास जो पेज है, पेज 6 के अंदर डायरेक्ट अंदर एक बटन है, ठीक है। तो हम क्या करने वाले हैं, मार्जिन टॉप से आई थिंक 30 पिक्सल दे सकते हैं, जिससे थोड़ा सा हमें गैप मिल जाएगा पैडिंग और सॉरी इसके बीच में, है ना, सही है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम भी नहीं है, ठीक है, ओके, नो इशू, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, पेज को हम मिनिमम हाइट दे देते हैं यहाँ पर, ठीक है, जिससे हमारे पास सारा चीज़ कवर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, सब कुछ सही चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी हम धीरे धीरे जैसे जैसे काम करते जाएंगे वैसे वैसे सारी चीज़ें क्लियर होती जाएंगी, ठीक है, सही है, ओके, ठीक है। तो हमारे पास अब पेज 6 के अंदर राइट है, राइट राइट हमारे पास राइट है। तो हम क्या कर रहे हैं, हमारे राइट्स को बोल रहे हैं कि भाई जो विड्थ है उसको 50 पिक्सल कर दो, परसेंट कर दो सॉरी, और हाइट को आप क्या करो, हाइट को आप 100 वी एच ही रखो फिलहाल तो, ठीक है। साथ ही साथ क्या करो, पैडिंग आई थिंक लेफ्ट से 50 पिक्सल कर लेते हैं, है ना। तो हमें यहाँ पर कुछ चीज़ें देखने को मिल जाएंगी फिलहाल जैसे ही हम इसको लिखेंगे, ठीक है। तो हमने हमारा अभी तक राइट तक का कोड जो यहाँ तक थे हम यहाँ तक कर लिया, ठीक है। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे राइट पे, तो हम कुछ चीज़ों को अब यहाँ पर चीज़ें बहुत सारी बनानी है, तो हम देख लेते हैं डिज़ाइन कैसा है पहले तो। तो हमारे पास देखो एक फॉर्म टाइप का दिख रहा है, यहाँ पर इनवॉइस अमाउंट है, मंथ, मंथ्स टू पे बैक है, यहाँ पर एक रेंज का आइकन दिख रहा है, इससे अब आप ये चीज़ें ऐसे कर सकते हो, राइट। हम ये इसको javascript से रियल टाइम में अपडेट नहीं कराएंगे, हम सिर्फ डिज़ाइन बनाएंगे, ठीक है। और क्योंकि javascript इसमें फिर थोड़ा सा लॉजिक लगेगा, तो हम अभी डिज़ाइन पे फोकस कर रहे हैं, हम लॉजिक फोकस नहीं कर रहे हैं, ठीक है। और कुछ एनिमेशन सीख रहे हैं, ठीक है। तो हम चीज़ें देखो तो यहाँ पर हम इसको एक डिप में करेंगे, इसको हम सेंटर डिप में करेंगे और इसको हम करेंगे। देन हम ये एक सेंटर डिप लेंगे जिसको हम यहाँ पर पूरा यूज़ करेंगे, और एक बॉटम डिप लेंगे, हम यहाँ पर इसको सेग्रीगेट करेंगे, कोई दिक्कत नहीं, लास्ट में हम इसको भी यूज़ कर लेंगे, ठीक है। चलिए ठीक है, तो मैं क्या कर रहा हूँ, तो मैं एक डिप बनाता हूँ राइट डिप करके, इसके अंदर हम कुछ काम करेंगे। तो हम क्या काम करेंगे, हम टॉप डिप बनाने वाले हैं, तो ठीक है, हम्म, जैसे टॉप डिप, ठीक है।
टॉप डिप के साथ हम यहाँ पर तीन चीज़ें कॉपी कर लेते हैं। तो भैया टॉप हो गया, सेंटर हो गया और हमारा हो गया बॉटम, ठीक है, बॉटम डिप, परफेक्ट। चलिए तो हम क्या करते हैं, हम इसको थोड़ा सा ऐसा कर लेते हैं और हम यहाँ पर काम करते हैं हमारे टॉप डिप पे। तो टॉप डिप के अंदर हमको अब तीन क्लास चाहिए, तो हमने बोला वन टू एंड थ्री, ठीक है। तो हमने बोला टू एंड लास्ट वाला क्या है three, T H R E double E, ठीक है, थ्री। तो वन के अंदर हम क्या करेंगे, हम वन के अंदर स्पैन टैग लेंगे। स्पैन कितने लेंगे, तीन लेंगे। क्यों? क्योंकि हमारे पास देखो डिज़ाइन में तीन तीन चीज़ें हैं, तो हम ये सारी चीज़ें नॉर्मली यूज़ करेंगे, ठीक है। तो देखो, तो हम वापस चलते हैं, हम इसको कॉपी करते हैं। जो टेक्स्ट है हम कॉपी कर सकते हैं यार, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो हमने इसको कॉपी कर लिया, हमने फिर नेक्स्ट वाले को कॉपी कर लिया एंड या परफेक्ट, एंड हमने इसको भी कॉपी कर लिया है, है ना, सही है, सही है ना। हाँ जी, अब देखेंगे हमारे डिज़ाइन पे, देखो हमारी चीज़ें आना स्टार्ट हो गई हैं परफेक्टली तरीके से, कोई दिक्कत नहीं है। हम चलते हैं हमारे लास्ट वाले पार्ट पे भी। तो हम क्या करते हैं, इसको भी हम ऐसे ही कॉपी करेंगे तीन चीज़ें और हमारे थ्री वाले पे यहाँ पर पेस्ट कर देंगे ऐसे, और हम इसको कॉपी कर लेंगे। सो हमारा जो इनवॉइस वाला है उसमें हम कुछ इस तरीके से डॉलर लिख देंगे, फोर और गुड लिखना है हमको सिर्फ, कॉपी करके लास्ट वाले में गुड गुड एंड इसको हम फोर से कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है, फोर, परफेक्ट। और यहाँ पर कुछ चीज़ें आएंगी, देखो हम अब आइकॉन लेते हैं, तो आइकॉन लेने के लिए हमारे पास एक remix icon dot com site है, वहाँ जाएंगे, वहाँ से हम इसका एक सी डी एन उठाएंगे। सी डी एन यहाँ से मिल जाएगा, गिटहब पे जाना है, गिटहब पे क्लिक करके और नीचे आएंगे, यहाँ पर थोड़ा लोड होने दो, थोड़ा सा इंटरनेट थोड़ा स्लो है यार, कोई दिक्कत नहीं, कभी कभी होता है। अभी मैं फ़ोन से यूज़ कर रहा हूँ इसलिए ऐसा हो रहा है, बाकी जब मैं घर पे होता हूँ तो कोई दिक्कत नहीं आती है। तो हम ऊपर जाएंगे और हम यहाँ पर इसको पेस्ट कर देंगे, ठीक है, जिससे हम क्या है, हम इसका सी डी एन यूज़ कर पाएंगे चीज़ों का, ठीक है। इसको क्लोज़ कर दो। अब देखो क्या हो रहा है, हमको एक फ़ाइल का चाहिए तो हम यहाँ पे फ़ाइल सर्च करेंगे, ठीक है, फ़ाइल। अब देखो फ़ाइल हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन आ गए हैं, तो हम ये वाला ले लेते हैं, इसको कॉपी कर लेंगे और यहाँ पर जस्ट कहाँ गया, लास्ट पे, इसके पहले पे, ठीक है, तो हम यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, ठीक है। सेकंड चीज़ देखते हैं तो हमारे पास यहाँ पर एक सर्कल करके है ना, तो हम यहाँ पे सर्च करते हैं लूप राइट, लूप, ठीक है। तो देखो लूप है हमारे पास राइट, हम ये वाला ले लेते हैं, ठीक है। हम्म, हाँ ये वाला अच्छा दिख रहा है मुझे, तो हम यही वाला कॉपी कर लेते हैं। तो भैया मैं यहाँ पे स्पेस दूंगा, फिर जाऊँगा, फिर पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। अब हमको देखो यहाँ पर एक चार्ट का लेना है, तो हम चार्ट सर्च कर लेते हैं, ठीक है।
चार्ज नहीं चार्ज, तो हम ये वाला उठा लेते हैं। I think मुझे यही सही लग रहा है फ़िलहाल तो, ठीक है। हमारी डिज़ाइन से मैच भी कर रहा है, इसलिए मैं ये वाला लेना प्रेफर कर रहा हूँ। आप आपकी अकॉर्डिंग ले सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है उसमें। तो देखो हमारे आइकॉन्स भी आ चुके हैं यहाँ पर, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा हमें ठीक करना है, ठीक है। अब देखो हमको जो यहाँ पर बीच में सेंटर में बनाना है तो हम वो कर लेते हैं। तो हम भैया यहाँ पर फिर से स्पैन लेंगे, तीन बार कॉपी करेंगे, ऐसा करते हैं, एक बार पहले चीज़ें बना लेते हैं, है ना, ठीक है। तो भाई यहाँ पर जब रेंज बनाते हैं तो हम यहाँ पर एक इनपुट टैग लेते हैं, ठीक है। तो टाइप की जगह आप ऐसा भी कर सकते हो रेंज, ठीक है, देख रहे हो। तो भाई हमारे पास नाम आ गया है, टाइप रेंज आ गया है, आईडी आ गई है, ठीक है। तो भाई आप यहाँ पे कुछ भी दे सकते हो, है ना। तो मैं technical Mickey दे देता हूँ, आईडी भी कुछ भी दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, है ना। रेंज, अब रेंज में क्या होता है कि भाई आपको एक वैल्यू देनी पड़ती है। तो भाई आप यहाँ पर कुछ हम यहाँ पर एट्रीब्यूट्स यूज़ करेंगे। तो मैंने बोला मिनिमम, तो हमारे पास मिनिमम ज़ीरो है, मैक्स कहाँ तक आपको रेंज दिखानी है तो मैं बोलता हूँ हंड्रेड, और उसकी वैल्यू, तो वैल्यू से क्या होगा, वो सेट करेगा कि भाई कितनी वैल्यू दिखानी है। तो भाई हम फर्स्ट जो वैल्यू है थर्टी दिखा रहे हैं, थर्टी, सिर्फ थर्टी, और इसको मैं करता हूँ सेल्फ क्लोज, ठीक है। इससे क्या होगा, इससे होगा ये बस कि मैं तीन बार कॉपी कर लूँगा इसको, ठीक है। देखो यहाँ पर रेंज भी आ चुका है। अब मुझे थर्टी नहीं चाहिए, सेकेंड में मुझे थर्टी नहीं, सेकेंड में मुझे फिफ्टी दिखाना है और लास्ट में मुझे नाइन्टी दिखाना है, थोड़ा सा ज़्यादा। तो देखो ये थर्टी में है, ये फिफ्टी में है और ये नाइन्टी में पूरा आ रहा है, ठीक है। अब हमको इसके लिए कोड लिखना है, तो पहले हम इसको सीख कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमारा राइट कोड सही हो चुका है। हम अब चलते हैं हमारे फर्स्ट टॉप के पास, ठीक है, ओके। तो हमारा लेफ्ट के अंदर राइट के अंदर राइट डिप थी जो हमारी, ठीक है, उसके लिए हम कुछ कोड लिखते हैं। तो हम बोलते हैं भाई बिट जो है आप नाइन्टी परसेंट कर दो एंड हाइट आप कर दो मैक्स कंटेंट के टाइप की, ठीक है। बॉर्डर हमको चाहिए वन पिक्सल की, सॉलिड में चाहिए और हमें सॉलिड में ये वाली बॉर्डर चाहिए। तो देखो भाई बॉर्डर भी आ चुकी है आपकी यहाँ पर आगे। अभी बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत कूल डिज़ाइन लग रहा है, इसको हम बहुत अच्छा बनाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें, ठीक है। साथ में हम इसको एक बॉर्डर रेडियस देंगे जिससे इसकी सुंदरता निखर आएगी, ट्वेंटी पिक्सल की, ठीक है, सही है, ओके। तो ये तो कर दिया। अब हमारे पास हमारा टॉप है, तो हम चलेंगे हमारे राइट और राइट डिप की तरफ और उसमें हमारा टॉप डिप है, ठीक है। तो भैया टॉप डिप में हमारे पास सबसे पहले आता है हमारा डिस्प्ले फ्लेक्स। मैं फटाफट आपको करके दिखाता जाता हूँ। तो दे दो डिस्प्ले फ्लेक्स में हमारी चीज़ यहाँ आ गई, ये चीज़ यहाँ पर आ गई और ये चीज़ यहाँ पर आ गई है, है ना, ठीक है। तो थोड़ा सा इसको हम थोड़ा सा ठीक करते हैं इतना, ठीक है। तो मैं चीज़ों को थोड़ा सा यहाँ पे लेकर आता हूँ जिससे हमको दिखेगा कि भैया हम क्या कर रहे हैं। तो भैया डिस्प्ले फ्लेक्स लगा दिया हमने, ठीक है। डिस्प्ले फ्लेक्स के साथ हमको अलाइन आइटम सेंटर करना है, सेंटर के साथ हमारे पास जस्टिफाई कंटेंट को हमको करना है स्पेस बिटवीन, ठीक है।
चीज़ें देखते चले हम कैसे हो रही हैं चीज़ें, ठीक है। स्पेस बिटवीन कर दिया है मैंने। पैडिंग बॉटम से लेते हैं हम जैसे 50 पिक्सल एंड पैडिंग टॉप से लेंगे हम टॉप से 50 पिक्सल। साथ ही साथ हम यहाँ पे पैडिंग लेफ्ट से लेंगे 20 pixel, 20 pixel not expel, okay pixel, ठीक है। एंड पैडिंग राइट से लेंगे हम 20 पिक्सल, ठीक है, सही है। चलो तो ये तो हमारा ये हो गया। अब हम चलते हैं हमारे वन तरफ, तो हम इसको उठा लेंगे पूरा ऐसा का ऐसा, ठीक है। और अब हम यहाँ पे लिखेंगे डॉट वन, ठीक है। वन मतलब जो हमारा पहला वाला पार्ट है, मैं आपको दिखाता हूँ। चलो पहले कौन सा, ये वाला पार्ट हमारा वन है, ये सेकेंड है और ये थर्ड है, है ना। चलिए ठीक है, तो अब इनके लिए हम थोड़ा सा कोड लिखते हैं। तो जो वन था हमारा उसमें कुछ नहीं, डिस्प्ले फ्लेक्स देना है एंड फ्लेक्स का जो डायरेक्शन है, फ्लेक्स डायरेक्शन उसको करना है सिर्फ कॉलम एंड हमको गैप देना है सिर्फ ट्वेंटी पिक्सल का, जिससे हमारी चीज़ें बहुत अच्छी लाइन अप हो जाएंगी। देखो ये लाइन अप हो चुकी है, परफेक्ट तरीके से लाइन अप हुई है, मज़ा आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। ठीक है, हमारा बंद तो हमारा क्लियर हो गया, ठीक है। अब हमको बस इसको क्या करना है, कॉपी करना है और इसके अंदर हमको सिर्फ स्पैन पे काम करना है, हमारा स्पैन टैग, ठीक है। स्पैन टैग क्या बोल रहा है कि भाई आप क्या करो, पहले तो करो कलर को ठीक, तो कलर हमारा ये सही है, हमें वही यूज़ करना है। फ़ॉन्ट फैमिली हमारी बहुत अच्छी है, कौन सी है, हम यहाँ पर I think graphic graphic regular, I think regular है, रेगुलर, ठीक है। तो हम यही यूज़ कर रहे हैं और फ़ॉन्ट साइज़ हम यूज़ कर रहे हैं 18 पिक्सल का हमारे पी टैग के लिए। तो भैया ये चीज़ ऐसी हो चुकी है परफेक्ट तरीके से, जैसी सारी चीज़ ठीक होंगी कोई दिक्कत नहीं आएगी, सब चीज़ ठीक होगी। सिर्फ हमको अब कॉपी करना है इस चीज़ों को, बस इन दो को कॉपी करेंगे तीन बार, ये लो हो गया। तो भाई साहब ये बंद था, इसको हम कर देंगे टू, ठीक है, टू टू एंड इसको भी कर देंगे टू, ठीक है। बहुत सिंपल है, सारी चीज़ें अब कॉपी पेस्ट ही है हमारे पास। ये हमारा वन की जगह होगा थ्री थ्री एंड ये वाला भी होगा थ्री, चेक। सो चीज़ें हमारी ठीक हो चुकी हैं। तो देखो ये डिज़ाइन हमारा हो चुका है, ये डिज़ाइन हमारा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। बस हमको बस अब इस चीज़ को जो स्पैन टैग था, जो हमारा थ्री वाला जो स्पैन टैग है, उसको सिर्फ हमको एक प्रॉपर्टी देनी है, जिसको हमको उसको लेफ्ट अलाइन करना है बस।
तो align item, I think align item no, हम बोलते हैं टेक्स्ट अलाइन राइट, परफेक्ट। तो चीज़ें यहाँ पर ऐसी हो चुकी हैं, परफेक्टली तरीके से काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं आ रही, सब सही चल रहा है हमारा, ठीक है। तो भैया ये हमारा हो गया क्या, टॉप, टॉप डिप क्लोज यहाँ से हो गई हमारी, ठीक है। चलिए अब हम करते हैं सेंटर डिप स्टार्ट, ठीक है। तो सेंटर डिप हमारी अब यहाँ के यहाँ से स्टार्ट होगी। कोड आप देखते रहिएगा, मज़ा आएगा, कोई दिक्कत नहीं है, सब कुछ सही चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम बोलते हैं इसकी जो विड्थ है, सॉरी, हाँ जी, तो हम सेंटर में चलते हैं। तो सेंटर में कुछ नहीं है, हमारे पास एक पी टैग है, पी टैग में हम यहाँ से कुछ कॉपी कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा आप, हमारे पास क्लेम योर डिस्काउंट, तो हम ये डाल देंगे। एंड साथ ही साथ हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक आर एस का एक ले लेते हैं जिसमें हम कुछ इमेजेस डालने वाले हैं, ठीक है। सो हमारे पास यहाँ पर फोर इमेजेस, तो मैं यहाँ पर इमेज स्टार फोर लिखूंगा तो हमारे पास फोर इमेज का टैग बन जाएगा। और हम इसको आ, थोड़ा सा जस्टिफाई कर लेते हैं अच्छे से, ठीक है। अब क्या हो रहा है, देखो इमेज के अंदर, इमेज के अंदर आई थिंक मेरे पास प्लेनेट नाम का कुछ है, प्लेनेट मार्क, ठीक है। एंड यहाँ पर मेरे पास आई थिंक सेकंड इमेज के अंदर ही वन परसेंट, ठीक है, सही है। जो थर्ड नंबर पर है इमेज के अंदर वो कौन सा है, I think B underscore crop कुछ करके है। और यहाँ पर हम फिर से एक यूज़ करेंगे फोर्थ नंबर पर, आई थिंक क्लाइमेट, ठीक है। तो देखो हमारे पास जो है ना ये चारों इमेज आ चुकी हैं, अगर आप देखोगे तो बहुत बड़ी इमेज आ रही होंगी अभी फ़िलहाल, ठीक है। हम उसको ठीक करते हैं, कोई दिक्कत नहीं। हमारा सेंटर डिव यही है, तो सेंटर डिव के लिए हम ज़्यादा मेहनत नहीं करने वाले हैं, बहुत अच्छे से हमारी सेंटर डिव निकल जाएगी। तो भैया सेंटर डिव को हम ठीक करते हैं, हमारी राइट डिप, टॉप डिप, ठीक है, सेंटर डिप थ्री हो गई है, हमें बस यहाँ तक लेना है, ठीक है। राइट डिप के अंदर हमारे पास क्या है, एक सेंटर डिव है, S E N T R centre div, ठीक है। और इसके लिए हम कुछ प्रॉपर्टीज़ लिखना स्टार्ट करेंगे। तो भैया बिट चाहिए कितनी, हंड्रेड परसेंट, मार्जिन टॉप से चाहिए कितना, टेन पिक्सल, एंड बॉर्डर भैया नन चाहिए, नन, ठीक है, border none and padding I think bottom से चाहिए हमको कितनी, थर्टी पिक्सल। साथ ही साथ हमको एक बॉर्डर बॉटम क्रिएट करनी है यहाँ पर, बॉर्डर बॉटम वन पिक्सल की सॉलिड में, और हमको हैश में ये चाहिए, ठीक है। आपको समझ में आएगा डिज़ाइन बहुत ही हम अच्छे तरीके से बना रहे हैं क्योंकि, ठीक है, कोई दिक्कत आती है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि भाई यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, तो हम उसको सॉल्व करेंगे। सेंटर के अंदर हमारे पास एक पी टैग है, और पी टैग आपको पता ही है कि भाई ऊपर चले जाओ, कोड यहाँ पर देखो कहीं पे लिखा होगा, कॉपी कर लो, कुछ दिक्कत नहीं, कॉपी कर लो। कलर हमको सेम चाहिए, ठीक है, फ़ॉन्ट फैमिली हमारा रेगुलर चाहिए, फ़ॉन्ट साइज़ हमारा एटीन पिक्सल का है, और साथ में हम यहाँ पर एक पैडिंग देंगे लेफ्ट साइड से ट्वेंटी पिक्सल का। क्यों? क्योंकि हमें यहाँ पर गैप दिखाना है इस तरीके से। तो देखो हमारा ये चीज़ यहाँ पर लाइन अप हो चुका है, परफेक्ट, ठीक है। सेंटर डिप में वापस आएंगे, कॉपी करेंगे, और हमारे पास यहाँ पर क्या है अब डॉट आर ई एस करके एक डिव है। उस डिव के अंदर हम बोलेंगे भाई डिस्प्ले फ्लेक्स करो पहले तो, सबसे पहले फुर्सत में, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमको इसको लाइन अप लेके आना है। जैसे हम करेंगे लाइन अप में आ जाएगा। डिस्प्ले फ्लेक्स किया हमने एंड अलाइन आइटम को सेंटर कर देंगे। साथ ही साथ क्या करेंगे, जस्टिफाई कंटेंट को हम करेंगे फ्लेक्स स्टार्ट, ठीक है, हमने फ्लेक्स स्टार्ट कर दिया है। और let's say gap thirty pixel, साथ ही साथ हम करेंगे पैडिंग लेफ्ट से ट्वेंटी पिक्सल का, ठीक है। चलिए तो हमने कर लिया। अब हम करेंगे क्या, इसको भी हम लेंगे पूरा का पूरा ऐसा कॉपी कर लेंगे इस पूरी डिप को, प्रॉपर्टी को, और यहाँ पर हम लिखेंगे क्या, इमेज। भाई इमेज को भी तो कुछ प्रॉपर्टीज़ देनी पड़ेंगी ना, तो भाई जो विड्थ है वो हंड्रेड पिक्सल है, हाइट है हंड्रेड पिक्सल है, साथ ही साथ क्या है पैडिंग दे देंगे हम यहाँ पर let's say fifteen pixel की, ठीक है। इससे काम बन गया। देखो तो हमारी चीज़ें आ चुकी है, कोई वाली ना, परफेक्ट काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई ज़बरदस्ती नहीं है इन लोगों के साथ, बहुत प्यार से काम कर रहे हैं हम लोग उनके साथ। सो हमने बोला बॉर्डर वन पिक्सल सॉलिड के साथ, सॉलिड के साथ, और यहाँ पर एक कलर देंगे ये वाला, ठीक है, ये भी ठीक हो गया। अब हम बोलते हैं भाई मार्जिन टॉप से क्या करो आप, थर्टी पिक्सल का इस पर एक गैप क्रिएट करो, एंड बॉर्डर रेडियस हम ले लेते हैं इनका फाइव पिक्सल का, जिससे थोड़ा सा इनको कर्व मिल जाएगा। और इसकी ओपेसिटी को हम कर देंगे कितना, ओपेसिटी कर देते हैं पॉइंट सिक्स ओनली, ठीक है। और साथ ही साथ हम एक ट्रांजिशन ऐड कर देंगे, क्यों? क्योंकि हम जब इस पर होवर करेंगे तब कुछ चीज़ें तो लगानी पड़ेगी दोस्तों, ठीक है। एंड हम इसको कर देते हैं लीनियर, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर अभी तो कुछ होगा नहीं, अभी पहले हम इस पर होवर लगा देते हैं। तो भैया हम बोल रहे हैं इसको कि जब भी जब भी मैं इस पर होवर करूँ तो सिर्फ आप क्या करो, इसकी ओपेसिटी को वन कर दो फिलहाल, बस। अब देखो, आप देख रहे हो, ये बहुत ही प्यारा कूल होवर हमने यहाँ पे लगाया है। ऐसी बहुत सारी चीज़ें करेंगे हम धीरे धीरे, कोई दिक्कत नहीं है, सीखना हमें आता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए भैया, अब हमारा सेंटर तो कंप्लीट हो गया, अब चलते हैं हम हमारे बॉटम की तरफ, है ना, ठीक है। तो हम बॉटम के लिए जो हमारा HTML कोड है वो लिखना हम स्टार्ट करते हैं। तो देखो यहाँ पर बॉटम में कुछ ज़्यादा चीज़ें नहीं है, हम इसको थोड़ा सा समझते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो देखो बॉटम में दो चीज़ें हैं, एक ये अलग चीज़ है और ये अलग चीज़ है, ठीक है। तो हम ये दिखाएंगे तो हम इसको टॉप पे लेंगे और इसको हम बॉटम पे ले लेंगे, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, हम बोलते हैं भाई कि बी टॉप, ठीक है, बी टॉप और बी बॉटम, ठीक है, ओके। तो हम चलते हैं हमारे टॉप पार्ट पे। अब तो टॉप पे कुछ नहीं है, एक एच सिक्स है और जिस पे हम लिख रहे हैं कुछ इस तरीके से कोड, ठीक है, कॉपी कर लेते हैं। एंड एक है हमारे पास, आई थिंक हम इसको लेट्स से एच टू ले लेते हैं, ठीक है, जिस पे हम ये वाली एक नंबर लिख लेते हैं, ठीक है, बस ये दो चीज़ें। ओके, इसकी डिप क्लोज कर दी हमने। हम चलते हैं बॉटम वाले पे। तो हम भैया बॉटम में भी हमारे पास दो चीज़ें, जैसे हमने ऊपर किया था ना, वो तीन चीज़ें बनाई थी जिसमें हमने कुछ प्रॉपर्टी से रेंज इनपुट लिया था, वैसे हम यहाँ पर करने वाले हैं। तो हम बोल रहे हैं भैया जो बी है उसका जो लेफ्ट है उसको कुछ इस तरीके से अपन कुछ सेग्रीगेट कर लेते हैं लेफ्ट, ठीक है, और यहाँ पर हम इसको राइट कर देंगे ऐसा, राइट, ठीक है। तो लेफ्ट के अंदर ऐसा कुछ होगा, हम यहाँ पर एक स्पैन टैग लेंगे, इसको हम तीन बार कॉपी कर लेंगे, ठीक है। एक में आएगा हमारे पास यहाँ पर क्या फ़ी, और एक में आएगा हमारे पास यहाँ पे डिस्काउंट और डिस्काउंट, एंड यहाँ पर आएगा हमारा टोटल, ठीक है, टोटल नॉट टिटल <laughs> या टोटल। सेम चीज़ हम यहाँ पर भी करने वाले हैं हमारे इसके साथ, तो हम इसको कॉपी कर लेंगे इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ से थोड़ा सा कॉपी करना पड़ेगा यार, क्योंकि अमाउंट थोड़ा बड़ा दिख रहा है। तो भैया यहाँ पर हमने इसको कर लिया कॉपी, पेस्ट कर देते हैं, यहाँ से भी हम कर लेते हैं कॉपी, और लास्ट वाला भी कर लेते हैं कॉपी। परफेक्ट, सही है, हाँ जी, ठीक है, ये बहुत सही दिखा, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए भाई हमने ये बना तो लिया, पर कुछ गड़बड़ दिख रही है देखो यहाँ पर। तो उसके लिए क्या करेंगे, उसके लिए हम लिखेंगे क्या, css। तो भैया ये बॉटम वाला स्टार्ट हो गया है यहाँ पर सेक्शन, ठीक है जी हाँ। तो भैया बॉटम में क्या करने वाले हैं हम, बॉटम को भी चलो कुछ ना कुछ प्रॉपर्टीज़ देते हैं। तो हमने राइट डिप के अंदर हमने बोला बॉटम डिव, ठीक है। डिस्प्ले फ्लेक्स, अलाइन आइटम को हम कर देंगे सेंटर, और हम्म, नहीं अलाइन आइटम को हम सेंटर नहीं करेंगे, यहाँ पर हम कुछ और करेंगे, हम करेंगे फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम, ठीक है। एंड पैडिंग देंगे यहाँ पर हम लेट्स से ट्वेंटी पिक्सल का बस, जिससे चीज़ें एक जैसी हो जाएंगी। सही है, सही चीज़ कर दी हमने यहाँ पर, ठीक है। अब हम इसको कॉपी कर लेंगे क्योंकि हमने यहाँ पर दो डिव अलग से बनाई है। तो हमने बोला बी लेफ्ट, लेफ्ट डिव, ठीक है, ठीक है। बी लेफ्ट के अंदर हम क्या बोलने वाले हैं, आई थिंक बी लेफ्ट है, बी ओके, ठीक है। आई थिंक हमको यहाँ पर टॉप है, यहाँ पर टॉप लेना पड़ेगा। तो हम यहाँ पर टॉप ले रहे हैं। अब टॉप को क्या देने वाले हैं, फ्लेक्स, डिस्प्ले फ्लेक्स देंगे। अलाइन आइटम को हम यहाँ पे सेंटर कर देंगे और हम यहाँ पर जस्टिफाई कंटेंट को स्पेस बिटवीन कर देंगे, जिससे दोनों चीज़ें आसपास भी नहीं भटकेंगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और हम यहाँ पे क्या करते हैं, पैडिंग देते हैं टॉप से। आई थिंक पैडिंग बॉटम से देना चाहिए फिफ्टी पिक्सल का, जिससे नीचे गैप मिल जाएगा। परफेक्ट, सही हो गया। ठीक है दोस्तों, ये तो हो गया हमारा काम, है ना। ठीक है, तो भैया टॉप के अंदर एक एच सिक्स भी है, अगर आपको याद होगा तो। तो हमने यहाँ पर एक एच सिक्स लिया हुआ है जिसको कुछ प्रॉपर्टीज़ देंगे। तो हम बोल रहे हैं कलर, कलर कौन सा, ये वाला, ठीक है। और फॉन्ट फैमिली हमारे पास है graphics, I think graphic regular, ठीक है, यही है। साथ ही साथ हमारे पास एक बैकग्राउंड कलर है, बैकग्राउंड कलर में हमारे पास एक आई थिंक चीज़ देना पड़ेगा। Okay, so hash twenty and three D two five, ये कलर है हमारे पास, बहुत प्यारा कलर है। फॉन्ट साइज़ आई थिंक हमारे पास ट्वेल्व पिक्सल है and font weight let's say हम कितना ले सकते हैं, हम सिक्स हंड्रेड लेते हैं। साथ ही साथ हम क्या करेंगे, लाइन हाइट देंगे इसको। लाइन हाइट कितनी होगी, आई थिंक हम इसको सोलह पिक्सल करना चाहिए, जिससे थोड़ा सा काम बन जाएगा। सोलह पिक्सल के साथ हम यहाँ पे टेक्स्ट का ट्रांसफॉर्म कर देंगे अपर केस पे, जिससे चीज़ें थोड़ी सी लाइट दिखेंगी। एक बॉर्डर रेडियस दे देते हैं, तो बॉर्डर रेडियस कितना देंगे हम यहाँ पर, टेन पिक्सल का देंगे। कितना, सिर्फ टेन पिक्सल का, जिससे वो थोड़ा सा कर्व अच्छा दिखने लगेगा, ठीक है। हाइट देंगे एटीन पिक्सल की और एक पैडिंग क्रिएट कर देते हैं यहाँ पर, जिसमें हम टॉप और बॉटम से फाइव पिक्सल लेंगे एंड लेफ्ट और राइट से सिक्स पिक्सल लेंगे। ऐसा क्यों कर रहे हैं दिखाएंगे थोड़ी देर बाद आपको। जस्टिफाई कंटेंट कर लो सेंटर, ठीक है।
लाइन आइटम को भी आप कर दो अलाइन आइटम सेंटर, ठीक है। साथ ही साथ इसको मैं थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ एंड uh, हम यहाँ पर एक विड्थ प्रॉपर्टी लेंगे। विड्थ में हम बोलेंगे moz dash moz dash fit dash I think content, ठीक है, परफेक्ट। एंड यहाँ पर हम एक प्रॉपर्टी देंगे विड्थ, जिसमें हम लिखेंगे max content, okay, and display कर देंगे फ्लेक्स, डी फ्लेक्स फ्लेक्स, ठीक है। तो चीज़ें देखिए आप, ये चीज़ यहाँ पर ऐसी आ गई, परफेक्ट, राइट, मज़ा आ गया, ठीक है। सेम चीज़ हम उठाएंगे ऐसे, यहाँ से कॉपी करेंगे और हम यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, ठीक है। और ये एच टू कर देंगे, क्यों? क्योंकि हमने एच टू लिया हुआ है, सही है। कलर सेम ये वाला एंड टेक्स्ट अलाइन हमको करना है इसको right and font size let's say I think seven point two या सेवेंटी टू पिक्सल, परफेक्ट। देखो बहुत अच्छा आ गया, कोई दिक्कत नहीं आ रही है, ठीक है। फ़ॉन्ट फैमिली का देते हैं कि कौन सी, ग्राफिक्स, ग्राफिक बोल्ड, ठीक है, परफेक्ट, नाइस। चलिए ये तो हो गया। फ़ॉन्ट स्टाइल नॉर्मल रहेगी हमारी, नॉर्मल, ठीक है। एंड फॉन्ट वेट नाइन हंड्रेड। साथ ही साथ हम यहाँ पे एक लाइन हाइट लेंगे, कितनी, आई थिंक 80.5%, ठीक है। और लेटर स्पेसिंग ले लेते हैं थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं, minus point four six percent pixel, I think four five pixel ले लेते हैं, सही रहेगा इसमें, okay. And text transform upper case, perfect. तो भैया ये तो बन गया हमारा। अब हम चलते हैं नीचे वाले पार्ट में हमारे, जो कि हमने ऑलरेडी बनाया, कौन सा, ये हमारा बॉटम बी वाला, ठीक है। तो बॉटम जो बी है उसके लिए कुछ लिखना पड़ेगा, जब भी हम चीज़ें देख पाएंगे। तो भैया पहले तो ऐसा करते हैं, कॉपी कर लेते हैं यहाँ से, ठीक है। कॉपी करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे क्या हम, बॉटम डिव के अंदर बी बॉटम, ठीक है। उसको बोलने वाले हैं डिस्प्ले फ्लेक्स, डिस्प्ले फ्लेक्स, ठीक है। एंड अलाइन आइटम सेंटर और जस्टिफाई कंटेंट को हम कर देंगे स्पेस बिटवीन, ठीक है, जिससे चीज़ें एक दूसरे के सामने चली जाएंगी, परफेक्ट। अब इसके अंदर हमने दो चीज़ बनाई है, एक तो लेफ्ट और एक राइट, राइट। तो भैया हमारा क्या है, बी लेफ्ट, ठीक है। तो इसको करने वाले हैं डिस्प्ले फ्लेक्स, फ्लेक्स डायरेक्शन इसका रहेगा क्या, कॉलम, एंड इसका जो गैप रहेगा थर्टी पिक्सल का रहेगा, I think, perfect, nice. Thirty pixel ना करके हम इसको ट्वेंटी पिक्सल करते हैं, जिससे थोड़ा सा हमें सही दिख रहा है वो, परफेक्ट, ठीक है।
ओके, नो इशू, कॉपी कर लेते हैं इसको फिर से और इसको हम कर देंगे यहाँ पर पेस्ट। एंड हमारे पास यहाँ पर स्पैन टैग है, ठीक है। स्पैन टैग में हम कुछ जैसे कलर, कलर हमारे पास ये है already, and font size I hope कि आपको पता हो, हम 18 पिक्सल को फॉलो कर रहे हैं तो 18 पिक्सल लेंगे यहाँ पर। फॉन्ट फैमिली, फॉन्ट फैमिली हमारे पास ग्राफिक्स, ग्राफिक रेगुलर है इनके लिए, ठीक है, सही है। तो ये, ये तो हो गया। इनको कर लो कॉपी, सिर्फ करना है क्या कॉपी, क्यों? क्योंकि हमें यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ राइट लिखना है, राइट, और यहाँ पर भी हमको लिखना है राइट। परफेक्ट, देखिए ये चीज़ आ गई। लेकिन स्पैन टैग में हमें करना है टेक्स्ट अलाइन को राइट। परफेक्ट, तो हमारा ये कोड बन चुका है, परफेक्ट तरीके से हमारा कोड बन चुका है, कोई दिक्कत नहीं आई है, ठीक है, ठीक है, सही चल रहे हैं, परफेक्ट, ठीक है, गुड, नाइस, ये हमने बना दिया। अब चलते हैं हम, देखो यहाँ पर एक टेक्स्ट लिखा हुआ है तो इसको भी हम लिख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसको हम कहाँ लिखते हैं हम देख लेते हैं। तो I think मेरे हिसाब से लेट्स से क्या बोल सकते हैं हम, यहाँ पर वन टू थ्री फोर के बाद हम यहाँ पर एक पी टैग लेंगे और इसमें लगा देंगे। नहीं नहीं भाई ये नहीं करना है, कॉपी करना है इस चीज़ को। तो हमने यहाँ पर पी टैग लिया और ये लगा दिया, तो देखोगे हमारा इसके नीचे ही आ रहा है, परफेक्ट, ठीक है। अब इसके लिए कुछ कोड लिखते हैं, चलो। सो, हमारा जो स्पैन टैग था तो हम क्या बोलने वाले हैं वो भाई पेज सिक्स के अंदर जो हमारा राइट है उसके डायरेक्ट अंदर जो पी है, उसके डायरेक्ट अंदर जो पी है, अब उसको कुछ प्रॉपर्टी तो भाई कलर हमारा वाइट ही रहने वाला है, ठीक है, हाँ ठीक है, वाइट ले लेते हैं। फॉन्ट फैमिली सेम रेगुलर, तो ग्राफिक रेगुलर, ठीक है। And font size I think font size let's say fourteen pixel ले लेते हैं, बेस्ट रहेगा उसके लिए। पैडिंग टॉप से ट्वेंटी पिक्सल, साथ ही साथ टेक्स्ट अलाइन हमारा क्या है इसका सेंटर है, एंड पैडिंग राइट से राइट से लेट से सिक्सटी पिक्सल ले लेते हैं, जिससे सेंटर में आ जाएगा टिक पे, परफेक्ट। तो भैया देखो हमारा जो ये पेज नंबर सिक्स था वो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब हम चलते हैं हमारे पेज नंबर सेवन की तरफ, ठीक है। पेज नंबर सेवन की तरफ चल रहे हैं, तो हम यहाँ पर भी लगा लेते हैं और हम यहाँ पर भी कर लेते हैं। तो हम इसको क्या करते हैं, पेज सिक्स को कर देते हैं क्लोज यहाँ से, ठीक है, ठीक है। अब पेज सेवन की तरफ चलते हैं, पेज सेवन। तो हमारा जो पेज सेवन है ठीक है। तो उसके लिए पहले तो कुछ लिखना स्टार्ट करते हैं। तो हम पहले समझते हैं कि हमारा डिज़ाइन कैसा है पेज सेवन में। देखो हमारे पास यहाँ पर एक पीछे एक डिव है जिसमें एक कलर है और एक इमेज हुई है और उसके ऊपर एक who we found fund and यहाँ पर कुछ कंटेंट लिखा हुआ है, राइट। और सेंटर में इमेज है, सेंटर में इमेज जो है वो बैकग्राउंड इमेज समझ सकते हैं। तो ठीक है, हमारे पास देखो यहाँ पर क्या है, हम एक डिव लेंगे तो इमेज सेवन नाम से एक सेंटर ले लेते हैं डिव, और उसके अंदर हम एक क्या करते हैं, आई थिंक हमें दो बनाना पड़ेगा, टॉप सेवन और हम करते हैं बॉटम सेवन, ठीक है, जिससे हम सेग्रीगेट कर लेंगे कि भाई हमारा बॉटम क्या है और लेफ्ट क्या है, ठीक है। ठीक है, परफेक्ट। तो हम यहाँ पर बोलेंगे एच टू कर दो भाई, एच टू में कौन आएगा, हु वी, और सेकंड में आएगा फंड, ठीक है भाई। ये तो कर दिया हमने। बॉटम पे क्या आएगा, तो बॉटम पे हम कर लेंगे कॉपी, जिससे हमें कोई दिक्कत नहीं होगी। तो भैया बॉटम में सिर्फ पी टैग लगाना है ऐसे करके, नहीं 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 ऐसे करके नहीं यार, ऐसे करके स्मॉल पे, ठीक है। ये चीज़ें थोड़ी सी ध्यान देनी पड़ेंगी। यहाँ पर हम स्ट्रॉन्ग पे जाएंगे, स्ट्रॉन्ग के पास एक बी आर टैग लगा देंगे जिससे हमारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। ओके परफेक्ट, तो हमारा काम हो चुका है, हमने ये डिज़ाइन क्रिएट कर लिया। देखो यहाँ पर तो ये हमारा जो सेवन वाला पार्ट था वो हमने देखो यहाँ पर क्रिएट कर लिया। बहुत ही प्यारा लग रहा है, देखो कितना प्यारा लग रहा है, डिज़ाइन से पूरा हूबहू मैच हो रहा है, राइट। नहीं, लेकिन हम इसको क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम इसके लिए css लिखना स्टार्ट करते हैं हमारी, और हम बनाते हैं अब पेज नंबर सेवन। तो हम करते हैं हमारे सेवन को कॉल। तो भैया सेवन का कॉल करने के लिए कुछ इस तरीके से लिखना पड़ेगा, width hundred percent, height I think hundred V H, लेकिन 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 मिनिमम विड्थ कर लो भाई, सॉरी मिनिमम हाइट कर लो। मिनिमम हाइट करते से ही हमें अगर कुछ दिक्कत आएंगी तो हम वो चीज़ें ले लेंगे यहाँ से। तो भाई साहब यहाँ पर एक कलर है एक्स्ट्रा, जिसका नाम है seven three, I think seven three D three and E और बी। परफेक्ट कलर दिया है देखो हमने, मज़ा आ गया दोस्त, मज़ा आ जाएगा, ठीक है। चलिए पैडिंग लेते हैं। पैडिंग हमने ली थर्टी पिक्सल की सारी जगह से, ठीक है, लेफ्ट राइट टॉप बॉटम सब तरह से। एंड इसको एक चीज़ कर देते हैं, पोजीशन रिलेटिव कर देते हैं एंड कलर कर देते हैं वाइट, जिससे कोई दिक्कत ना हो। तो पेज सेवन तो कंप्लीट हो गया। अब पेज सेवन के अंदर, पेज सेवन के अंदर डॉट इमेज सेवन नाम का एक डिव है जिसके अंदर हम कुछ प्रॉपर्टीज़ देंगे। तो भाई हमने बोला विड्थ हंड्रेड परसेंट कर दो, हाइट आप कितनी कर दो, हाइट आप कर दो सेवन हंड्रेड पिक्सल, ठीक है। साथ ही साथ बैकग्राउंड इमेज लो, U R L low and यहाँ पर हम इमेज के अंदर जाएंगे, माउंटेन लेंगे। तो भैया इमेज तो आ गई देखो, ठीक है। आप कुछ प्रॉपर्टीज़ देंगे, देखो ये भी कुछ अच्छी नहीं लग रही है, हम इसको थोड़ा सेंटर तक करके लेके आएंगे कुछ ना कुछ। तो बैकग्राउंड पोजीशन लेंगे यहाँ पर, जिससे हम बोलेंगे भाई फिफ्टी परसेंट हो जाओ। And background repeat, background repeat को हमेशा कभी-कभी इसकी कुछ रिपीट्स होती हैं, हम बट ले जो भी हम डिज़ाइन बना रहे हैं उसमें नो रिपीट कर रहे हैं क्योंकि हमको इसको रिपीट नहीं करना है। तो देखो अभी सेंटर में चीज़ दिखने लगी है, राइट, बिल्कुल। एक चीज़ आती है इसमें बैकग्राउंड साइज, जो कि बहुत अच्छी प्रॉपर्टी, तो हम इसको कवर कर देंगे तो हमारा ऑलमोस्ट डिज़ाइन सेम बन चुका है, ठीक है। अब कुछ चीज़ें फिक्स करनी है बस, तो हम इसको बोलेंगे display flex and flex direction column and justify content को हम कर देंगे स्पेस बिटवीन, स्पेस बिटवीन, ठीक है, जिससे वो टॉप और लेफ्ट, और अलाइन आइटम को हम कर देंगे फ्लेक्स एंड तक, अलाइन आइटम, अलाइन आइटम कर देंगे कितना, फ्लेक्स एंड, परफेक्ट। तो देखो एक यहाँ पर आ गया है, एक चीज़ यहाँ पर आ गई है, परफेक्ट, कोई दिक्कत नहीं है। चलो जी, ये तो ठीक कर दिया हमने। अब हम चलते हैं हमारे पेज सेवन के पास। सेवन के अंदर है हमारा इमेज सेवन, उसके अंदर हमारे पास है टॉप सेवन और उसके अंदर हमारा एच टू है, perfect. Font size seven V W and text align हमारा रहेगा राइट, ठीक है। टेक्स्ट अलाइन कलर हमारा होगा वाइट, कलर के वाइट के साथ हमारा फॉन्ट, फॉन्ट फैमिली हमारी होगी graphic, I think graphic bold, ठीक है, सही है। एंड लेटर स्पेसिंग हमारी है minus one point five pixel, साथ ही साथ टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म हमारा रहेगा अपर केस, ठीक है। अपर केस के साथ हम क्या करने वाले हैं, लाइन हाइट भी ले लेते हैं साथ में, कितनी, आई थिंक एटी फाइव परसेंट, ठीक है। एंड पैडिंग ऑलमोस्ट हम राइट से ले लेते हैं twenty pixel and padding top से ट्वेंटी पिक्सल, परफेक्ट, ठीक है, जैसा कि हम यहाँ पर देख पा रहे हैं, परफेक्ट, ठीक है। अब बॉटम को दे देते हैं भाई, तो भैया पहले तो ऐसा करो, आप पेज सेवन के अंदर तक कॉपी कर लो, seven and I think bottom था, bottom seven, perfect. So width hundred percent, ठीक है, एंड पैडिंग लेफ्ट से twenty pixel and padding bottom से ट्वेंटी पिक्सल, ठीक है, सही है। अब क्या करने वाले हैं, हम देने वाले हैं पेज बॉटम के अंदर पेज बॉटम के अंदर सेवन के अंदर जो हमारा पी टैग है उसको कुछ प्रॉपर्टीज़ लिखने वाले हैं बस। तो हम बोल रहे हैं भैया जो कलर है, कलर तो पहले तो आप वाइट कर दो, ठीक है। एंड फॉन्ट फैमिली हमारी कौन सी है, ग्राफिक रेगुलर, ठीक है, रेगुलर, परफेक्ट, नहीं परफेक्ट। फॉन्ट साइज हम लेंगे यहाँ पे सिक्सटीन पिक्सल का। दोस्तों जो भी आवाज़ हो रही है उसको थोड़ा इग्नोर कीजिएगा, ठीक है। एंड ठीक है, हमारे पार्ट पे आते हैं हम लोग फिर से। तो पैडिंग हमने यहाँ पे फ़ॉन्ट साइज ले लिया सिक्सटीन पिक्सल का। एंड पैडिंग टॉप से, टॉप से एटीन I think twenty pixel शायद, ट्वेंटी पिक्सल। पैडिंग राइट से हम लोग ले सकते हैं आई थिंक सिक्सटी पिक्सल। साथ ही साथ हम क्या करने वाले हैं यहाँ पर text align, text align left कर देते हैं एंड मैक्स विथ नन कर देंगे यहाँ पर, जिससे चीज़ें दिक्कत ना दें। और लाइन हाइट हम लेंगे यहाँ पर वन फोर्टी परसेंट, परसेंट भाई परसेंट, ठीक है दोस्तों। तो देखो हमारा ये चीज़ हमारा बन चुका है, कोई दिक्कत नहीं आ रही, ठीक है, ओके। तो अब चलते हैं हम हमारे एनिमेशन वाले पार्ट पे, परफेक्ट। अब चलते हैं कौन से एनिमेशन वाले पार्ट पर, मज़ा आएगा, कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। तो हम चलते हैं, पहले तो हमने जो चीज़ें थोड़ी सी यहाँ पर दिक्कत वाली चीज़ें की थी उसको हम थोड़ा सुधार लेते हैं। तो जो ओपेसिटी थी, ठीक है, उनको हम यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो फिर से कर लेते हैं और परफेक्ट, ठीक है, सही है। अब चलते हैं हमारे मेन पार्ट पे, ओके। तो भैया हम क्या बोल रहे हैं, हम पहले तो इसको कॉपी कर लेंगे, यहाँ तक कॉपी कर लो फंक्शन तक, ठीक है, ओके। पेज सिक्स हेडिंग एनिमेशन मैं यहाँ लिख देता हूँ, कॉपी कर रहा हूँ, ठीक है। कुछ नहीं करना है, यहाँ पे जाना है ऊपर आपको, हमने यहाँ पर कुछ वेरिएबल्स क्रिएट किए थे, कॉपी करना है एंड यहाँ पर पेस्ट कर देना है। जो हेडिंग का एस है यहाँ पर एस हटा दो, ठीक है। यहाँ पे पेज सिक्स लो, पेज सिक्स के अंदर देखो कौन सा है, पेज सिक्स ये वाला है। पेज सिक्स के अंदर हमारे पास देखो एक लेफ्ट के अंदर एच टू है, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, पेज सिक्स के अंदर डॉट लेफ्ट के अंदर एक एच टू है, एच टू है, ठीक है। और यहाँ पर हमने ट्रिपल एस लिया है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम यहाँ पर भी एक एस लगा देंगे एक्स्ट्रा, बस इतना करना है, कोई बड़ी बात नहीं है, सब हो जाएगा, इतना तो कर ही लोगे। और इसको कॉपी करके यहाँ से बस यहाँ पर आपको उठा लेना है, ये बस स्पैन टैग सेम याद रखना कि स्पैन टैग करना है अपने को, ठीक है। इतना कर लिया तुमने।
तो उसके बाद देखो भाई कलर तो सेम ही है हमारा। अब हम पेज सिक्स लेने वाले हैं यहाँ पर, पेज सिक्स, परफेक्ट, ये हो गया हमारा काम। ओके परफेक्ट। अब क्या करना है, इसको लेना है एक एस, इसको लेना है एक एस, इसको लेना है एक एस, ओके, और यहाँ पर भी एक एस एक्स्ट्रा दे दो बस। अब देखो हमारा काम आ, देखो देख रहे हो ये हमारा एनिमेशन स्टार्ट हो गया। देखो हमने क्या बोला, जब भी हमारा ये पेज का जो टॉप है, पेज सिक्स का जो टॉप है, जब भी फिफ्टी परसेंट को टच करेगा, देखो फिफ्टी परसेंट टच हो गया, ये देखो यहाँ से टच हो गया। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे काम करता है। तो भैया यहाँ पर सिर्फ आपको एक प्रॉपर्टी लिखनी है, मार्कर्स, मार्कर्स, ठीक है, और इसको करना है ट्रू, बस दैट्स इट. तो देखो यहाँ पर चीज़ आ गई है, देख रहे हो स्टार्ट, देखो ये तो हमारा स्टार्ट यहाँ से होगा, स्क्रॉल स्टार्ट यहाँ से। जैसे ही इसको टच करेंगे देखो तो इसका कलर चेंज करना स्टार्ट हो गया, देख रहे हो, परफेक्ट, नाइस। तो हम इसको कर देते हैं अभी हाइड, ठीक है, कमेंट, ठीक है, इससे चीज़ें हट जाएंगी। तो हमने ये कर लिया। अब हमको लाना है हमारी इमेजेस, कोई बड़ी बात नहीं है, छोटी सी बात है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो हम ऐसा करते हैं, हमारे पास एक डेमो का कोड था, हम उसी को थोड़ा सा कॉपी कर लेते हैं। तो हम लेते हैं डेमो थ्री से, तो हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे बस, ठीक है, ठीक है भाई। तो यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। तो हम जाएंगे हमारे HTML कोड पे और हम ये वाली इमेजेस को लेंगे अब, ठीक है। तो हमने बोला वन टू एंड ये हो गया हमारा थ्री, ठीक है, परफेक्ट, ओके। तो भैया जो पेज वन है, पेज वन की जगह आप पेज फाइव कर दो, यहाँ पर भी आप पेज फाइव कर दो, और इसको आप कर दो I think let's say page six ही कर दो, सही रहेगा मेरे हिसाब से, ठीक है। हमारा काम बन गया। ये देखो, देख रहे हो, देख रहे हो, तो हमारा एनिमेशन भी परफेक्ट काम करने लगा है, ठीक है। जी हाँ दोस्तों, तो हमने एनिमेशन क्रिएट कर लिया है। हमारा जो थर्ड वीडियो का पार्ट था आज हमने कंप्लीट कर लिया है। दोस्तों वीडियो कैसा लग रहा है आपको, कैसा लगा आपको वो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को अभी तक आपने अगर लाइक नहीं किया तो एक लाइक ज़रूर बनता है। एंड, uh, दोस्तों लाइक करेंगे तो ये वीडियो बहुत लोगों के पास जाएगा, जितने लोग जो एक अच्छा कंटेंट सीखना चाहते हैं, अच्छी वेबसाइट बनाना सीखना चाहते हैं, उन, उनके पास ये वीडियो पहुंच सकता है। तो मैं चाहता हूं कि आप एक लाइक ज़रूर करें और साथ में कमेंट ज़रूर करें, एंड वीडियो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। एंड बहुत मेहनत लग रही है दोस्तों आपके लिए ऐसा कंटेंट लाने के लिए, ठीक है, टाइम लगता है। सो आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगे। नेक्स्ट वीडियो मैं आई आई होप कि कल पोस्ट करूंगा, जिसके आगे हम कुछ दूसरा सेशन जो है क्रिएट करने वाले हैं। और ये सीरीज़ बहुत अच्छी जा रही है, अच्छा सपोर्ट मिल रहा है आप लोग का, ऐसे आप प्यार देते रहिएगा, ठीक है। एंड इसके बाद हम हमारा फुल स्टैक डेवलपमेंट का कोर्स लाने वाले हैं, जो कि यूट्यूब के चैनल पे ही आने वाला है, ठीक है। हम स्क्रैच से स्टार्ट करेंगे, पूरे बेसिक से स्टार्ट करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching my video.